नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपका स्वागत करता हूं इस वीडियो में। कुछ दिन पहले दोस्तों एक न्यूज़ निकल के आ रही थी, लगभग एक या दो अक्टूबर के लगभग उनतीस सितंबर से एक अक्टूबर में बाई मंथली मीटिंग होने वाली थी हमारी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की। और इस मीटिंग के एंड पे ये एक्सपेक्टेशंस थे कि कुछ इंपॉर्टेंट रेट्स के अनाउंसेस अनाउंसमेंट होगी, जैसे कि for example repo rate, reverse repo rate, इन सब चीज़ों की अनाउंसमेंट होगी। जो कि आपको पता है कि जो हमारी RBI की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है ये कुछ कुछ अंतराल पे मिलती है और अंतराल पे मिलने के बाद हमारे देश की ओवरऑल इकोनॉमिक स्टेबिलिटी को अच्छा करने के लिए कुछ रेट्स को डिसाइड करती है, जिनको बोला जाता है repo rate, reverse repo rate, bank rate, marginal standing facility rate, इन सब चीज़ों का अनाउंसमेंट होता है। Cash reserve ratio, statutory liquidity ratio, तो इन सब चीज़ों का अनाउंसमेंट होता है। अब हुआ ये कि जो हमारी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी थी ये कंप्लीट नहीं थी। जिन मेंबर्स की अपॉइंटमेंट होती थी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में, उन मेंबर्स की अपॉइंटमेंट नहीं हुई, जिसके चलते मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी काम नहीं कर पा रही है। अभी सवाल उठ रहा है कि पैंडेमिक के समय पे हमारी देश की जब अर्थव्यवस्था हिली हुई है, उस समय पे एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जो देश की मॉनेटरी पॉलिसी को डिसाइड करता है। दो पॉलिसीज होती है इकोनॉमी में, एक होती है फिस्कल पॉलिसी, एक होती है मॉनेटरी पॉलिसी। फिस्कल पॉलिसी कौन लेके आता है? गवर्नमेंट लेके आती है। किसके थ्रू? बजट के थ्रू, कि कौन कौन सी स्कीम में क्या क्या पैसा इन्वेस्ट करना है, कैसे ग्रोथ को बढ़ाना है, कैसे इकोनॉमी को एक बूस्ट देना है। तो ये सब काम करती है हमारी सरकार फिस्कल पॉलिसी के थ्रू, कि अलग अलग सेक्टर्स में हम कितना पैसा इन्वेस्ट करेंगे, कैसे बिजनेसेस को बढ़ाएंगे। दूसरी होती है हमारी monetary policy, overall economic climate. और ओवरऑल इकोनॉमिक क्लाइमेट किससे डिसाइड होता है? इन्फ्लेशन से, जिसको आप बोलते हो महंगाई। तो ये जो महंगाई है, इन्फ्लेशन है, एक रेंज में रखे हैं, जो कि फोर प्लस माइनस टू परसेंट रखा गया है, यानी दो से छह परसेंट की रेंज में रखा गया है। तो इस चीज की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है RBI के ऊपर, यानी किसके ऊपर? मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के ऊपर। और न्यूज ये निकल के आ रही कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी पूरी नहीं है, तो इसके बारे में बात करना जरूरी है। एक्चुअली में हुआ क्या, इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या होती है, कैसे बनी, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी से पहले किस तरीके से इन रेट्स को डिसाइड किया जाता था, मॉनेटरी पॉलिसी को बदलने के लिए किस किस तरीके के इंस्ट्रूमेंट्स अवेलेबल हैं हमारी reserve bank of india के पास, कंपोजिशन क्या है मॉनेटरी पॉलिसी का, ये जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का जो पैनल है इसमें मेंबर्स को अपॉइंट करने में डिले क्यों हो रहा है, हमारी मॉनेटरी पॉलिसी को कैसे फ्रेम किया जा रहा है, और इससे एसोसिएटेड चीजों को मैं आपको बताऊंगा। एक्चुअली एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल आया था इंडियन एक्सप्रेस के ओपिनियन में, एडिटोरियल सेक्शन में, जिसको मैं यहाँ पे कवर कर रहा हूँ। तो मेरा नाम है Harshit Dwivedi दोस्तों, ये इंट्रोडक्शन है। I hope आपको कुछ ना कुछ इस वीडियो में जानने को जरूर मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबाइए। अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के आप चैनल पे ज्वाइन मेंबर बता के चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप मुझे मैसेज करते हैं, आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैं दे दूंगा। इंस्टाग्राम पे आपके डाउट्स क्लियर करूंगा और आपको अपडेट्स के लिए आप एक काम करो, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, वहां पे मिल जाएंगे।
शुरू करते हैं। सबसे पहले तो देखते हैं ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है क्या। Basically this is a statutory committee that fixes the key policy interest rates and monetary policy stance of the country as well as inflation target. ये जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा बनाई गई है under section 45 ZB of RBI act 1934। तो चूंकि एक स्टैट्यूटरी कमेटी है तो ऑब्वियस सी बात है किसी पर्टिकुलर स्टैट्यूट या किसी पर्टिकुलर लॉ के तहत ये बनी है। वो लॉ कौन सा है? RBI एक्ट। तो RBI एक्ट के सेक्शन 45 ZB के अंदर आपको ये पता चल जाएगा कि भैया मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनाना जरूरी है, इसलिए बनाई गई है। ओके, तो आपके देखिए क्या लिखा है, as per the suggestions made by Chakravarti committee, aspects such as price stability, economic growth, equity, social justice and encouraging the growth of new financial enterprises enterprise are some of the crucial roles connected to the monetary policy of India. तो देखिए कभी-कभी जो एक्सपर्ट्स होते हैं ना, इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स जो एडिटोरियल्स लिखते हैं, वो चीजों को पूरी तरीके से एक्सप्लेन नहीं करते। ये जो चक्रवर्ती कमेटी लिखी हुई है, ये Chakravarti committee on monetary policy बनी थी 1985 में। इसके जो चेयरमैन थे उनका नाम था सुखमय चक्रवर्ती। तो प्रोफेसर सुखमय चक्रवर्ती ने उस समय पे इंडियन मॉनेटरी सिस्टम का गहन अध्ययन किया और इन्होंने बताया कि देखिए मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं, तो प्राइसेस की स्टेबिलिटी को इंश्योर करना, इकोनॉमिक ग्रोथ एक प्रॉपर तरीके से आगे बढ़ते रहे, सोसाइटी में इक्विटी आ सके। अब इकोनॉमिक इक्विटी आएगा तो जो सोशल जस्टिस है आज की डेट में वो इकोनॉमिक इक्विटी के साथ जुड़ा हुआ है, नए एंटरप्राइजेस को आगे बढ़ाया जाए, तो ये सब कुछ क्रूशियल रोल है मॉनेटरी पॉलिसी के। और चूंकि RBI एक्ट 1934 के अंदर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनाई गई है 2016 में, तो इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का यही रोल है। कहीं ना कहीं जो सबसे मेजर रोल माना जाता है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का वो है इन्फ्लेशन को एक लिमिट में रखना, उसको एक लिमिट के आगे नहीं बढ़ने देना। तो जब इन्फ्लेशन एक लिमिट में रहेगा तभी कुछ इस तरीके की कंडीशंस बन पाएंगे कि हम देश की जीडीपी को बढ़ा सकें। तो जितनी इंपॉर्टेंट फिस्कल पॉलिसी होती है जिसको डायरेक्टली सरकार लेके आती है, उतनी इंपॉर्टेंट मॉनेटरी पॉलिसी होती है जिसको RBI डिसाइड करती है। तो अब ये अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि आपको मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी के बीच के फर्क को समझना। बस एक लाइन में अभी ये समझ लीजिए, फिस्कल पॉलिसी कौन बनाएगा? गवर्नमेंट। मॉनेटरी पॉलिसी कौन बनाएगी? RBI. लेकिन अभी के लिए आप देखिए जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है वो इतनी ज्यादा ताकतवर चल रही है कि RBI के कामों को लिटरली वो कंट्रोल कर रही। चलिए वो एक पॉलिटिकल मुद्दा है, उसको कभी अलग तरीके से डिस्कस करेंगे। मॉनेटरी पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट्स की बात की जाए तो दो तरीके के होते हैं, एक है Quantitative Instruments, एक होते हैं क्वालिटेटिव Instruments। इनके ऊपर मैं थोड़ी देर में वापस आता हूं। सबसे पहले तो मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज की बात बताता हूं कि जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में मेंबर्स कितने हैं। 6 मेंबर्स हैं इसमें, जिनमें से 3 गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है और 3 RBI के होते हैं।
तो अगर आप मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी देखोगे तो जो RBI के गवर्नर हैं वो उसके एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन होंगे। Deputy governor of RBI in charge of monetary policy department, तो वो भी एक मेंबर होंगे, और सेंट्रल बैंक के एक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। तो भैया कल की डेट में अगर आप लोग RBI ग्रेड बी के एग्जाम को क्वालिफाई करते हो और जाके 20-25 साल RBI में काम करते हो मेहनत से, आपकी किस्मत अच्छी होती है, प्रमोशंस आपके होते जाते हैं, तो आप डेप्यूटी गवर्नर बन सकते हो RBI के, और थोड़े बहुत अगर आपके पॉलिटिकल लिंक्स निकल आए तो कहो गवर्नर भी बन जाओ। तो छह total members monetary policy committee के, जिसमें तीन मेंबर्स RBI के, जिसमें एक हो गया गवर्नर ऑफ द RBI जो है हमारे शक्तिकांता दास जी, दूसरे मॉनेटरी पॉलिसी डिपार्टमेंट के डेप्यूटी गवर्नर, तो वो भी इसके मेंबर रहेंगे, और सेंट्रल बैंक के एक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। आप बोलोगे कि ये अपॉइंटमेंट कौन करता है, तो देखिए आपकी जो कैबिनेट है, कैबिनेट की कमेटी होती है जिसको बोला था कैबिनेट कमेटी ऑन अपॉइंटमेंट, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी जी, अमित शाह जैसे लोग बैठते हैं और वो इन नाम को अपॉइंट करते हैं। तो ये तीन मेंबर्स तो हो गए भैया RBI की तरफ से। अब मैंने आपको बताया टोटल छह मेंबर्स है तो तीन और आएंगे, तो टोटल छह में से तीन RBI के ही हो गए, और बाकी तीन मेंबर्स को चुनती है एक कमेटी जिसका नाम है सर्च कम सिलेक्शन कमेटी। इस सर्च कम सिलेक्शन कमेटी के हेड कौन है? कैबिनेट सेक्रेटरी साहब। ओके, कैबिनेट सेक्रेटरी साहब के साथ RBI के गवर्नर, इकोनॉमिक अफेयर्स सेक्रेटरी। तो भैया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में कितने सारे डिपार्टमेंट है, उसमें एक डिपार्टमेंट है department of economic affairs. Department of economic affairs का जो सेक्रेटरी होगा वो इस कमेटी का मेंबर होगा। तो भैया यूपीएससी क्वालिफाई करोगे, आईएएस बनोगे, 20-25 साल बाद जब दिल्ली में सचिवालय में बैठे होगे तो हो सकता है आपको इस सेक्रेटरी की पोस्ट दे दी जाए। और तीन एक्सपर्ट्स होंगे in the field of economics और बैंकिंग और फाइनेंस और मॉनेटरी पॉलिसी। तो ये मैं आपको बता रहा हूं सर्च कम सिलेक्शन कमेटी के बारे में। तो सर्च कम सिलेक्शन कमेटी में हमारे कैबिनेट सेक्रेटरी हो गए, RBI के गवर्नर हो गए, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स जो कि रेवेन्यू मिनिस्ट्री के अंदर उसके सेक्रेटरी हो गए, और इकोनॉमिक्स, बैंकिंग और फाइनेंस के फील्ड में तीन रिनाउंड एक्सपर्ट्स मिलके तीन लोगों को सेलेक्ट करेंगे, और वो तीन और ये तीन मिलके बनाएंगे छह लोग, और ये छह लोग क्या होंगे, ये होगी monetary policy committee of India, of RBI बोलिए, इंडिया की मॉनेटरी पॉलिसी को ये छह लोग डिसाइड करेंगे। इनके बीच में जो भी डिसीजन होगा वो एक मेजॉरिटी वोट से होगा। अब देखिए सरकार यहां पे कितनी चालाक है। आपको याद होगा कि रघुराम राजन जी अभी से चार से पांच साल पहले हमारे गवर्नर थे RBI के। रघुराम राजन जी उस समय पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उसकी ज्यादा सुनते नहीं थे, और उस समय पे जो RBI का गवर्नर होता था ना, इंडिया की मॉनेटरी पॉलिसी को डिसाइड करने में उस एक अकेले इंसान का बहुत रोल होता था, और अगर वो सरकार की बात ना सुने तो कुछ हो नहीं सकता है। रघुराम राजन के बाद कौन बने RBI के गवर्नर? उर्जित पटेल। और आपको याद होगा उर्जित पटेल ने एकदम से रिजाइन कर दिया तो शक्तिकांत दास जी को RBI गवर्नर बना दिया गया था। अभी आप देखो कि अभी के लिए जब से मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी आई है, और monetary policy committee Urjit Patel ji के टाइम पे आई थी, तब से अब एक अकेले RBI के गवर्नर के हाथ में नहीं रह गया है देश की मॉनेटरी पॉलिसी को डिसाइड करना। ये छह लोग मिलकर देश की मॉनेटरी पॉलिसी को डिसाइड करेंगे, ये छह लोग मिलकर बातचीत करेंगे, रिपोर्ट्स को एनालाइज करेंगे और एंड में एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी लेके आएंगे, उस पर वोट पड़ेगा और मेजॉरिटी से डिसीजंस होंगे। अभी छह मेंबर्स हैं, तो एक बात ध्यान रखिएगा, इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के काम करने के लिए जो कोरम है, कोरम है चार का, यानी कि छह में से एटलीस्ट चार लोग प्रेजेंट होंगे तभी ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी काम कर सकती है, नहीं तो काम नहीं कर सकती। दूसरी बात, यहां पे मेजॉरिटी से डिसीजन ली जाएंगे। तो मान लीजिए छह लोग बैठे हैं, तीन लोगों ने किसी एक चीज के फेवर में वोट दिया, तीन लोगों ने किसी एक चीज के अगेंस्ट में वोट किया, तो टाई हो गया। उस केस में जो गवर्नर उसके पास एक कास्टिंग वोट आएगा। तो अब देखिए सरकार कितनी चालाक है, सरकार तीन लोगों को सीधे सीधे अपॉइंट करवा रही है अपनी कमेटी के थ्रू, और जो RBI के जो लोग होते हैं, RBI में जो हायर you know post पे जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, वो भी कहीं ना कहीं गवर्नमेंट से फेवर के लिए उनके साथ अच्छे रिलेशंस रखते हैं। तो आराम से मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की एक्टिविटीज को गवर्नमेंट बैक एंगल से डायरेक्ट कर सकती है। बट देखा जाए तो in practice monetary policy committee autonomous तरीके से काम करती है। तो देश की मॉनेटरी पॉलिसी बनाएगी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, देश की फिस्कल पॉलिसी बनाएगी गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट फरवरी के समय पे बजट लेके आती है, उस समय पे बताती है कि भैया इस मिनिस्ट्री को इतना पैसा, इस मिनिस्ट्री को इतना पैसा, इस स्कीम को इतना पैसा, तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को इतने हजार करोड़, दूसरी स्कीम को इतने हजार करोड़, ये सब फिस्कल पॉलिसी के हिस्से। और रेपो रेट को, रेपो रेट को, रिवर्स रेपो को, कैश रिजर्व रेशियो को, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो को, इसको बदलना है तो ये मॉनेटरी पॉलिसी का हिस्सा हो गया। अब हम आते हैं कि मॉनेटरी पॉलिसी को RBI बदलती कैसे है। दो तरीके के इंस्ट्रूमेंट हैं, एक हो गया आपका क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट, एक हो गया क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट। क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स में आ गए open market operation, bank rate, repo rate, reverse repo rate, cash reserve ratio, statutory liquidity ratio, marginal standing facility, liquidity adjustment facility. ये जो लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी है ना, ये रेपो और रिवर्स रेपो ही है, अलग अलग लिखा है बट है एक ही चीज। क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स में आते हैं direct action, changing margin money, moral suasion. एक एक करके जल्दी जल्दी इन चीजों को देख लेते हैं। अब अपने आप में ये इकोनॉमी का बहुत बड़ा टॉपिक है, तो एक एक लाइन में तो समझाना मुश्किल है, बस एक बेसिक आइडिया दे रहा हूं। इन सब चीजों के बारे में मैं बहुत बार ऑलरेडी एडिटोरियल की वीडियोस में आपको बता चुका हूं। ओपन मार्केट ऑपरेशंस में क्या होता है, RBI सेल एंड परचेज करेगी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का, ट्रेजरी बिल्स का। कैसे करेगी? सेंट्रल गवर्नमेंट हो चाहे राज्य की सरकार हो, हर साल ये जो गवर्नमेंट्स हैं वो अपने बॉन्ड्स को इशू करते हैं, ट्रेजरी बिल्स को इशू करते हैं। RBI क्या करती है कि जो ट्रेजरी बिल्स की क्वांटिटी मार्केट में घूम रही है उसको चेंज करती है।
तो मान लीजिए जो ट्रेजरी बिल्स मार्केट में घूम रहे हैं, अगर उन ट्रेजरी बिल्स को बल्क में RBI खरीद लेती है, तो अगर RBI उन ट्रेजरी बिल्स को खरीदेगी तो RBI को पैसा देना पड़ेगा, तो पैसा हमारी इकोनॉमी में इन्फ्यूज होगा। अब आप बोलोगे कि कहां से खरीदे ट्रेजरी बिल्स? देखिए ये treasury bills scheduled commercial bank से खरीदे जाते हैं। अभी शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक का एक सिंपल सा सीन है, शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स कोई धान धर्म नहीं कर रहे हैं, वो पैसा कमाने के लिए हैं। तो अगर RBI उनसे ट्रेजरी बिल्स खरीद लेती है और उनको पैसा दे देती है, तो शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स कभी भी उस पैसे को लेके पकड़ के नहीं बैठेंगे। वो क्या करेंगे, उस पैसे को लोगों को घुमाएंगे। अब बैंक के पास एकदम से ज्यादा पैसा आ गया है, तो वो ज्यादा पैसा है तो ज्यादा पैसे को थोड़े कम इंटरेस्ट में घुमाएगा, तो इकोनॉमी में पैसा ज्यादा इन्फ्यूज हुआ तो लोगों के हाथ में पैसा ज्यादा जाएगा और कम इंटरेस्ट रेट पे जाएगा। तो कोई अगर अपना सैलून खोलना चाहता है, ठीक है, कोई छोटा मोटा बिजनेस स्थापित करना चाहता है, तो वो बैंक के पास जाएगा और बैंक से पैसा लेगा, तो लोगों के हाथ में जो अवेलेबिलिटी ऑफ मनी है आसान हो जाएगी। इसको इजी मनी पॉलिसी बोलते हैं। ओके, और दूसरा तरीका क्या होगा कि पहले केस में RBI ट्रेजरी बिल्स को मार्केट से खरीद रही थी, दूसरे केस में RBI और ट्रेजरी बिल्स को मार्केट में उतार दे, तो जो पैसा अवेलेबल है शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स के पास उसको RBI वापस खींच रहा है इकोनॉमी से, तो इकोनॉमी में पैसा कम हो रहा है। जब इकोनॉमी में पैसा कम हो रहा है तो अवेलेबिलिटी ऑफ मनी कम है, तो लोगों को आराम से इतना पैसा अवेलेबल नहीं होगा, तो इससे इन्फ्लेशन अगर पहले से बढ़ा हुआ है इकोनॉमी में तो वो थोड़ा कम हो जाएगा। अभी इसको मैंने बहुत डिटेल में पहले पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट की वीडियो में कवर किया, अभी इतने छोटे टाइम में तो नहीं बता सकता, तो पहले की वीडियोस देखिए जाके। उसके बाद बैंक रेट की बात की जाए, अब दो चीजों को एक साथ समझिए, रेपो रेट और बैंक रेट। रेपो रेट में क्या होता है कि जो सेंट्रल बैंक है कंट्री की, यानी हमारे केस में RBI, RBI scheduled commercial bank को पैसा देगी शॉर्ट टर्म में, तो वो जिस रेट पे देगी इसको बोला जाएगा रेपो रेट। और यही central bank of the country अगर किसी को पैसा दे रही है लॉन्ग टर्म में तो क्या बोला जाएगा, उसको बैंक रेट बोला जाएगा। तो शॉर्ट टर्म में पैसा दिया तो रेपो रेट, लॉन्ग टर्म में पैसा दिया तो बैंक रेट। बैंक रेट के लिए क्या लिखा हुआ है, the bank rate policy signifies manipulation of a rate of discount by the central bank in order to influence the credit situation in the economy. ये ट्रिकी सी भाषा है, बस रेपो और बैंक रेट बता दिया। रेपो रेट कम समय के लिए पैसा देना, बैंक रेट लंबे समय के लिए पैसा देना। अभी कुछ और प्रिसाइज डिफरेंसेस हैं बैंक रेट और रेपो रेट में जो यहां डिस्कस नहीं किए जा सकते। आगे चलते हैं, रिवर्स रेपो रेट। अगर central bank of a country reserve bank को पैसा उठाना है शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक से, तो वो किससे उठाएगा, रिवर्स रेपो से। अब आते हैं दो तीन और चीजों पे। एक हो गया कैश रिजर्व रेशियो, एक हो गया स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, एक हो गया मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। इन तीन चीजों को समझने के लिए सबसे पहले आपको एक शब्द समझना पड़ेगा जिसको बोला जाता है NDTL, net demand and time liabilities. Okay, आप समझिए कि बैंक के पास जितना पैसा आया, ओके, उस पैसे में से कुछ पैसा as a cash reserve ratio बैंकों को RBI के पास उठा के बस रख देना है। तो मान लीजिए कैश रिजर्व रेशियो को बोला गया है चार प्रतिशत और बैंकों के पास है सौ करोड़ पैसा, सौ करोड़ रुपया।
तो किसी बैंक के पास अगर 100 करोड़ का net demand and time liability है, मान लीजिए आप डिपॉजिट समझ लीजिए, अभी अगर आपको एनडीटीएल समझ में नहीं आ रहा है, और कैश रिजर्व रेशियो है 4% का, तो भैया RBI के पास 4% यानी इस 100 करोड़ का 4 करोड़ रुपए जमा करके रख देना, इसके ऊपर कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलेगा शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक को। ये net demand and time liabilities क्या होता है किसी शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक की? देखिए शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक के पास बहुत सारा पैसा आता है डिपॉजिट की तरह, बहुत सारा बैंक घुमा देती है बाहर लोन में, ठीक है ना, तो उसके पास एक रिजर्व बन जाता है, एक डिपॉजिट बन जाता है। वो डिपॉजिट में अगर कुछ टेक्निकल आप स्पेसिफिकेशंस लगा दीजिए तो वो बनता है एनडीटीएल। अब ये बहुत बड़े बड़े कंसेप्ट्स हैं, 5 मिनट में नहीं समझाए जा सकते। तो एनडीटीएल का 4% कितना हो गया? कैश रिजर्व रेशियो। इस पैसे को सीधे सीधे उठा के साइड रख दिया जाता है, इसके ऊपर कोई भी इंटरेस्ट ब्याज नहीं मिलता। स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो में क्या होता है कि भैया उस एनडीटीएल का कुछ प्रतिशत अलग रखा जाता है तीन फॉर्म्स में, कैश के फॉर्म्स में, गोल्ड रिजर्व्स के फॉर्म्स में, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स के bonds, treasury bills, RBI approved securities के फॉर्म में। यहां पे देखिए चूंकि गोल्ड रिजर्व्स है तो गोल्ड रिजर्व्स अप्रिशिएट होते हैं, पीएसयू के बॉन्ड्स भी उन पे भी इंटरेस्ट मिलता है, RBI बैंक अप्रूव्ड सिक्योरिटीज पे भी कुछ इंटरेस्ट मिलता है। तो एसएलआर कोटा के अंदर जो भी सिक्योरिटी रखी जाती है उसके ऊपर बैंकों को थोड़ा बहुत पैसा मिलता रहता है। और इस एसएलआर कोटा को और कैश रिजर्व रेशियो को साइड हटा दो तो बचा हुआ जो पैसा है वो बैंक के घुमा सकती है मार्केट में। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी क्या होती है? reserve bank of india ने इस फैसिलिटी को बनाया था मई 2011 में। ये वो रेट है at which banks are able to borrow overnight funds from RBI, overnight funds from RBI against approved government securities. जो एसएलआर कोटा वाली सिक्योरिटीज थी उसमें कुछ हद तक सिक्योरिटीज को इस्तेमाल करके एमएसएफ फैसिलिटीज के अंदर इमरजेंसी में पैसा उठाया जा सकता है दूसरी बैंकों से, RBI से। ये होती एमएसएफ फैसिलिटी। अभी ये फैसिलिटी का मैंने आपको बेसिक आइडिया दिया है। कुछ क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स, क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स क्या है? मॉरल सुएशन। मॉरल सुएशन मतलब कि समय समय पे कुछ डायरेक्टिव्स, कुछ नोटिफिकेशंस, कुछ पब्लिक नोटिसेस RBI इशू करेगा कॉमर्शियल बैंक्स को, और कॉमर्शियल बैंक्स को वो नोटिसेस मानने पड़ेंगे। कभी-कभी RBI डायरेक्ट एक्शन लेता है। मान लीजिए RBI की डायरेक्टिव्स हैं और किसी शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स ने उस डायरेक्टिव को नहीं माना तो उस शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक्स के अगेंस्ट पेनाल्टी लगाई जा सकती है, उसके लाइसेंस को रद्द किया जा सकता है। तो ये डायरेक्ट एक्शंस की कैटेगरी में आता है। ओके, तो मॉनेटरी पॉलिसी को इन्फोर्स करने के लिए RBI के पास क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स भी हैं और Quantitative Instruments भी हैं। अब आप समझ गए होंगे कि एक्चुअली में इस मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू हो क्या रहा है। इनके पास पैसे को खत्म करने की अथॉरिटी नहीं है। जो पैसा ऑलरेडी मार्केट में घूम रहा है उसको एक जगह से उठा के दूसरी जगह लगा दिया, उसके फ्लो को रोक दिया, उसकी क्वांटिटी को बदल दिया और इसके थ्रू ओवरऑल इकोनॉमी को अफेक्ट करने की कोशिश की, ये होती है मॉनेटरी पॉलिसी। और फिस्कल पॉलिसी में गवर्नमेंट के पास ओवरऑल सीधे सीधे पैसा खत्म करने की आजादी होती है। अब हम आते हैं अभी लेटेस्ट न्यूज पे।
एक अक्टूबर को reserve bank of india की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग में कंट्री की जो की इंटरेस्ट रेट्स हैं, जैसे कि repo rate, reverse repo, bank rate, marginal standing facility, CRR, SLR, इन सब की अनाउंसमेंट होनी थी। अभी ये अनाउंसमेंट नहीं हो पाई, मॉनेटरी पॉलिसी की कमेटी की मीटिंग हो ही नहीं पाई। क्यों नहीं हो पाई? जो कि तीन नए मेंबर्स जो अनाउंस होने थे वो अनाउंस ही नहीं हुए। तो बात यह है कि जीडीपी नीचे जा रही है, ओके, ऑलरेडी डेप्ट मोरेटोरियम को आगे बढ़ाने की बातचीत चल रही, बहुत सी चीजें हो रही इकोनॉमी में, और उस समय पे हमारे देश के RBI की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी पूरी नहीं है, ये तो गलत है। अगर देखा जाए तो भैया हेड कौन है हमारी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का? एक्स ऑफिशियो चेयरमैन है शक्तिकांता दास जी, जो कि गवर्नर है, deputy governor of monetary policy department and executive department, ये जो डायरेक्टर होते हैं RBI की, ये देखते हैं। अब भाई जैसा कि मैंने आपको बताया RBI एक्ट के अनुसार अगर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होनी तो कम से कम चार लोग चाहिए। तो तीन RBI वाले तो लोग हैं, लेकिन जो एक्स्ट्रा तीन है वो है ही नहीं, उन तीन को तो चुनना पड़ेगा ना, लेकिन सरकार ने उनको चुना ही नहीं। अब ये गलत चीज है। अभी तक कौन-कौन था इस कमेटी में? तो भाई शक्तिकांता दास जी के अलावा मॉनेटरी पॉलिसी के इंचार्ज कौन थे? Deputy governor of the reserve bank Michael Debabrata Patra. Executive director कौन थे? जनक राज। और तीन और लोग थे, एक थे डॉक्टर चेतन घाटे, ये प्रोफेसर हैं इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट के, doctor Pami Dua director Delhi school of economics, doctor Ravindra H Dholakia former professor IIM Ahmedabad. तीन लोगों का टेन्योर खत्म हो गया, नए लोग अपॉइंट नहीं किए गए। अब इस डिले का मतलब क्या है? देखिए, Firstly, the new members will need time to not only arrive at an informed view of the stance of monetary policy at this critical juncture, but also be familiarized with the procedures and working of the committee. बात यह है कि जब आप किसी नए मेंबर को अपॉइंट करते हो तो वो मेंबर एकदम आते ही कुछ नहीं करने लगेगा, उसको पहले देखना पड़ेगा कि ये मॉनेटरी पॉलिसी किस तरीके से काम कर रही है। उसके सामने बहुत सारे एनालिटिकल चार्ट्स रखे जाएंगे जिनकी अवेलेबिलिटी उसके पास पहले नहीं थी। उन चार्ट्स को स्टडी करने में समय लगेगा, एनालिसिस करने में समय लगेगा। तो कहीं ना कहीं जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की जो मेंबरशिप है वो पूरी होनी चाहिए, लेकिन यहां पे पूरी हो नहीं रही है। पैंडेमिक की जो डीलिंग है ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इकोनॉमी इस समय बहुत सीरियस चैलेंज में है और RBI इस चैलेंज को फ्रंट से लीड कर रही है। रेगुलर रेट कट्स हुए, लिक्विडिटी को इंजेक्ट करना, ओपन मार्केट ऑपरेशंस करना, लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशंस करना, भैया ये बड़े मेजर टूल्स हैं, इनके ऊपर एक बहुत बड़ी बातचीत होनी चाहिए। उसके बाद जब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होती है और उसके बाद एक स्टेटमेंट इशू होता है, उस स्टेटमेंट के चलते ये पता चलता है कि भैया स्टेट ऑफ द इकोनॉमी क्या है सरकार के हिसाब से, चूंकि कहीं ना कहीं मॉनेटरी पॉलिसी भी सरकार के व्यू पॉइंट को बताती है और मॉनेटरी पॉलिसी ये भी बताती है कि आगे हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी में जो लोग बैठे हैं ना वो उस फील्ड के एक्सपर्ट हैं। अभी मान लीजिए रेट्स को चेंज करना है या इनफैक्ट आप मान लीजिए नहीं चेंज करना है, अब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई नहीं तो ये पता ही नहीं चल पाया कि रेट को चेंज करना था या नहीं करना था। अच्छा, ये भी हो सकता है दोस्तों कि पिछली कुछ मीटिंग्स में ये एक्सपेक्ट किया गया था मॉनेटरी पॉलिसी से कि वो एक रेट कट्स को अनाउंस करेंगे, लेकिन रेट कट्स अनाउंस नहीं हुए। शायद सरकार ये चाहती है कि और रेट कट्स अनाउंस ना हो चूंकि इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। तो हो सकता है कुछ ऐसे एक्सपर्ट ये बोल रहे हैं कि हो सकता है सरकार ने डिलिबरेटली मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मेंबर्स का अपॉइंटमेंट ना किया हो, चूंकि अपॉइंटमेंट कर देंगे और अपॉइंटमेंट करने के बाद ये अनाउंसमेंट निकल के आता है कि हाँ भाई हम रेट कट नहीं कर रहे हैं, तो सरकार को फिर चिल्लाया जाएगा। सरकार, सरकार की आलोचना तो देखिए बहुत सारी चीजों में हो रही है, तो कैग की रिपोर्ट में आलोचना हो रही है, हाथरस रेप केस में आलोचना हो रही है। तो सरकार शायद ये चाहती है कि हम और रेट न कट करें। अभी और रेट ना कट करने का एक सबसे अच्छा तरीका क्या है कि आप मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग ही ना होने दो। जब मीटिंग ही नहीं होगी तो रेट कट का कोई अनाउंसमेंट नहीं होगा। बहुत सिंपल बात है। ये जो पहली मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई थी ये कब हुई थी? ये 4 अक्टूबर 2016 को हुई थी, जब उर्जित पटेल जी RBI के गवर्नर थे। ओके, तब से लेके अब तक 250 बेसिस पॉइंट यानी 2.5% रेपो रेट को नीचे गिराया जा चुका है, जो कि अब 4% पे आ गया है। पिछले 9 महीने में 1.15% रेपो रेट को नीचे गिराया गया। जो अभी इन्फ्लेशन का टारगेट है वो है 4% प्लस माइनस 2%, यानी 2% से लेके 6% के बीच में इन्फ्लेशन होना चाहिए। लेकिन अभी के लिए आप देखो अगस्त की जो इन्फ्लेशन की रिपोर्ट निकल के आई है वो है 6.69%। अब बात यह है कि देखिए मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी अपने इन्फ्लेशन टारगेटिंग में सक्सेसफुल हो रही है या नहीं हो रही, वो इस चीज पे डिपेंड करेगा कि जो इन्फ्लेशन है वो 2 से 6% की बैंड में है कि नहीं है। और जो RBI एक्ट है उसमें एक चीज लिखी हुई है कि ये जो 2 से 6% के बीच का जो रेट है ये लगातार 3 क्वार्टर तक अगर रहता है, यानी अगर 6% से ऊपर चला जाता है इन्फ्लेशन या 2% से नीचे आ जाता है इन्फ्लेशन लगातार 3 क्वार्टर्स तक, और एक क्वार्टर आपका 3 महीने का होता है, तो ही ये बोला जाएगा कि मॉनेटरी पॉलिसी जो है हमारे देश की वो फेल हो रही है। अभी के लिए अगस्त में देखा जाए तो जो रिटेल इन्फ्लेशन था वो था 6.69% पे, और आगे आने वाले समय में गवर्नमेंट को ये लग रहा है कि ये रिटेल इन्फ्लेशन और ऊपर जाने वाला है, इसीलिए सरकार डर रही है, सरकार भी नहीं चाहती है, और कहीं ना कहीं जो RBI के गवर्नर हैं वो भी ये नहीं चाहते हैं कि 4% से नीचे लेके आया जाए रेपो रेट को, क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ रहा है और 4% से नीचे लेके आते हो आप रेपो रेट को तो इन्फ्लेशन और बढ़ेगा। क्योंकि रेपो रेट का मतलब क्या है? वो इंटरेस्ट जिस इंटरेस्ट पे reserve bank of india scheduled commercial bank को पैसा देगी। अभी वो इंटरेस्ट कम होगा तो शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक को कम रेट पे पैसा मिलेगा, तो शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक आगे जनता में पैसा कम रेट पे घुमाएंगे तो लोगों की जेब में ज्यादा पैसा जाएगा, तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, और सरकार इन्फ्लेशन नहीं बढ़ाना चाहती क्योंकि इन्फ्लेशन ऑलरेडी 6% से ऊपर है।
अब देखिए, RBI ने पहले ही सरकार से दरखास्त की थी कि देखिए ये जो तीन एक्सटर्नल मेंबर्स हैं इनको आप मार्च 2021 तक का एक्सटेंशन दे दीजिए, ठीक है। लेकिन सरकार ने इस डिमांड को नहीं माना। अभी जब सरकार ने इस डिमांड को नहीं माना तो ये जो तीन लोग थे जिनका टेन्योर अभी रिसेंटली खत्म हो गया है, अब ये नहीं बैठ सकते, तो ये तीन का टेन्योर खत्म हो गया। अभी तीन का टेन्योर खत्म हो गया तो अगले तीन सेलेक्ट करने थे। अब मैंने आपको बताया कि सर्च कम सेलेक्ट कमेटी को हेड कौन करता है, कैबिनेट सेक्रेटरी राजीव गौड़ा जी। तो आप देखो ऑलरेडी जो कैबिनेट सेक्रेटरी राजीव गौबा जी के अंदर जो कमेटी बनी है वो एक list of candidates already issue कर चुके हैं, बट कहीं ना कहीं इस लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स को फाइनल अप्रूवल नहीं मिला है, चूंकि कुछ ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स आ रहे हैं। आपको पता है कि इस तरीके के अपॉइंटमेंट्स में बहुत सारी पॉलिटिक्स चलती है, लेकिन कहीं ना कहीं जब देश की मॉनेटरी पॉलिसी की बात हो रही है तो इस तरीके के हर्डल्स को पहले खत्म कर देना चाहिए था, पहले अवॉइड कर देना चाहिए था। आप एंड टाइम पे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के कंपोजिशन को पूरा नहीं कर रहे हो, ये एक बहुत बैड प्रेसिडेंट सेट कर रहा है। और ऐसा नहीं है कि पहली बार ऐसा हो रहा, इससे पहले भी deputy governors of the RBI के अपॉइंटमेंट में समय लगा है। और अगर इस तरीके के अपॉइंटमेंट्स में आप समय लगाओगे ना तो इसकी कुछ कॉस्ट होती है। फिर ऐसा लगता है कि हमारी देश की जो इकोनॉमी है इसके टॉप एक्लोन्स में जो लोग बैठे हैं ना वही सही तरीके से काम नहीं कर रहे, क्योंकि पोजीशंस खाली बैठ रखी हैं तो कोई मीटिंग हो ही नहीं रही। तो जब मीटिंग हो ही नहीं रही है, इन्फ्लेशन टारगेटिंग जैसी चीज, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जैसी चीज जो देश की मॉनेटरी पॉलिसी बना रही है वही कंप्लीट नहीं है, तो ऑब्वियसली बात है देश का कॉन्फिडेंस नहीं आ पाएगा। और सबसे बड़ी बात है इंटरनेशनल प्लेयर्स जो हमारी इकोनॉमी को बहुत क्लोजली वॉच करते हैं उनका कॉन्फिडेंस नहीं आ पाएगा। तो ये था एनालिसिस दोस्तों। I hope monetary policy committee किस तरीके से अपॉइंट होती है आपको समझ में आ गया होगा, इसका कंपोजिशन। और एक चीज समझ लीजिए, चूंकि ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की अक्टूबर वाली मीटिंग बहुत ज्यादा न्यूज में रही है, तो इस चीज के पूरे चांसेस हैं कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मेंबर्स को किस तरीके से इलेक्ट किया जाता है, कितने RBI के हैं, कितने बाहर के हैं, ये किसी एमसीक्यू में आपके सामने हो सकता है यूपीएससी प्रीलिम्स में। Thank you for watching friends, have a great day.